राधे राधे दोस्तों, जैसा कि आप आप सभी जानते हैं कि 23 नवंबर 2020 को आंवला नवमी मनाई जा रही है। आंवला नवमी कार्तिक मास में, कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की नवमी को मनाया जाता है। इस दिन व्रत रखते हैं और इस दिन को बहुत पावन दिन कहा गया है। इस दिन कृष्ण भगवान गोकुल छोड़कर मथुरा आए थे। उन्होंने अपनी बाल लीलाएँ समाप्त की थी और अपने कर्तव्य की ओर विमूढ़ हुए थे। दोस्तों, कहते हैं आंवला नवमी संतान के लिए किया जाने वाला व्रत है। इस दिन आंवले की पेड़ की पूजा की जाती है। आंवले के पेड़ की पूजा करके उनके 108 परिक्रमा दी जाती है और 108 आंवले ही चढ़ाए जाते हैं। और कार्तिक मास का व्रत करने वाली अधिकतर महिलाएँ इसी दिन ब्राह्मण और ब्राह्मणी को आंवले के पेड़ के नीचे भोजन करवाते हैं और उनसे आशीर्वाद प्राप्त करते हैं और दान भी देते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको आंवला नवमी पर आंवले की कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक सेठ और सेठानी थे। वो पाँच सोने के आंवले चढ़ाकर मंदिर में चढ़ाकर ही उसके पश्चात भोजन किया करते थे। यह उन्होंने अपना नियम ले रखा था और उनके घर में धन संपदा भी बहुत अत्यधिक थी। जैसे तैसे चल रहा था कि उन्होंने छोटे बेटे की शादी की तो छोटी बहू आई। तो छोटी बहू ने देखा कि ये तो रोज़ाना पाँच आंवले सोने के मंदिर में चढ़ाकर ही खाना खाते हैं। तो उसने सोचा, इस प्रकार से तो हमारा जो पूरा धन है वह नष्ट हो जाएगा। तो उन्होंने सबसे कही कि भाई इस पर रोक लगाई जाए। सबने और बेटे बहुओं ने भी मिलकर यह तय किया कि इनको आंवले नहीं चढ़ाने देंगे। और उन्होंने कहा कि आप सोने के आंवले की जगह सादा आंवले ही चढ़ाएँ। तो सबकी यह रोक लगाने के बाद में सेठानी जी ने सोचा कि जहाँ हमारा मान नहीं है और हमें हमारे मन से कार्य करने की अनुमति नहीं है तो फिर क्या मतलब है। और वो उस नगर को छोड़कर वहाँ से चले गए। जब वहाँ से चले गए तो वह चलते रहे, चलते चलते एक दूसरे नगर में पहुँचे, जो कि बहुत दूर था। थक गए थे। रात्रि विश्राम के लिए वह, वो एक सूखे से, सूखा पेड़ था बिल्कुल, उसके नीचे विश्राम के लिए रुक गए और पास ही नदी भी बह रही थी। उन्होंने सोचा कि हम सुबह अपने नितनेम कर लेंगे और वह वहाँ सो गए। रात को सपने में देखा कि वहाँ पर पूरे तैंतीस करोड़ देवी देवता विराजमान हैं और जो वह सूखा सा पेड़ था वह आंवले का पेड़ था और उस पर आंवले, लड़झूम आंवले आ रहे हैं। तो उन्होंने वहीं से अपना व्यापार शुरू, सुबह उठकर अपना नितनेम किया और वही सादा आंवले तोड़कर चढ़ाए मंदिर में और राधा दामोदर जी भगवान का नाम लिया और अपने नया व्यवसाय शुरू किया। देखते ही देखते उनके इतनी धन संपदा आ गई पहले जैसे ही कि वह इतने पैसे वाले हो गए और उन्होंने आंवला नगर बसा लिया और वहाँ पर जिनको रोज़गार नहीं था उनको भी वहाँ पे रोज़गार मिलता रहा। दूसरी तरफ़ बेटे बहू दिन पर दिन गरीब से गरीब गरीब से गरीब होते चले गए और उनका सारा धन पूरा बर्बाद हो गया और उनकी खाने को अन्न के लाले भी पड़ गए। वो लोग भी उस नगर को छोड़कर जाने लगे, भाई दूसरी जगह जाकर कमाएँगे। तो उन, वहाँ पर भूखे प्यासे उनकी हालत ऐसी देखकर किसी ने कहा कि भाई वहाँ पे आंवला सेठ है तो आप उनके घर वहाँ जाएँ और हो सकता है वहाँ पर आपको कोई काम मिल जाए। तो सेठ सेठानी भोजन कर रहे थे। सेठ जी ने सेठानी ने ऊपर से देखकर कहा छत से ही कि सेठानी बेटे बहू आ रहे हैं। सेठानी कहती है कि आने दी, सेठ जी बेटे बहू आ रहे हैं। सेठ जी कहते हैं आने दीजिए, जैसे इनको रखा है उनको भी रखेंगे। जाकर देखा तो सेठ जी गए, भाई हमको काम पे रख लो। बेटे बहू ने कहा कि तो सेठ जी की मुनीम ने कहा कि हाँ ठीक है, हम आपको काम पर रख लेंगे और उनको काम पर रख लिया और जो सबसे छोटी बहू थी उसको सेठानी की सेवा में रखा गया। एक दिन बहू सेठानी को नहला रही थी और वो यूँ सोचती थी कि ये लगते तो अपने सास ससुर जैसे हैं, पर अपने सास ससुर कैसे हो सकते हैं, उनको तो हमने घर से निकाल दिया था और पता नहीं वो तो कहाँ चले गए, इतने अमीर इतने धनवान सेठ थोड़े ही बन सकते हैं। तो जैसी वह नहला रही थी तो उसने सेठानी की नहलाते टाइम पे बहू की आंखों से आंसू गिरे। सेठानी ने कहा, अरे तूने इतने गरम गरम आंसू क्यों गिराए मेरी पीठ पर? तो बहू कहती है कि आपके पीठ में मुझ के अंदर सोने का बाल है, वैसे ही मेरी सास के भी था। तो वो कह, सेठानी कहती है तो अब कहाँ गए तुम्हारी सास को, उनको तो हमने ऐसे ऐसे निकाल दिया। तब सेठानी कहती है, हम ही तो आपकी सास हैं और जो सेठ जी वो आपके ससुर हैं, आप हमारे पीछे आए, हम आपके पीछे नहीं आए। हमें तो आंवला भगवान ने टूटा है, हमें तो सब कुछ धन संपदा जो भी कुछ दिया है वो आंवला भगवान ने दिया है। तभी से सभी आंवला भगवान की सेवा करने लगे। हे आंवला भगवान, उनको टूटा जैसे सबको ही टूटना, उनको धन दिया जैसे सबको ही।